नमस्कार दोस्तों, आपके साथ मैं हूं मुबशरा। दोस्तों, अपने पाखंड से लोगों के मन की बात जानने का दिखावा करने वाला बाबा Dhirendra Shastri हिंदू राष्ट्र को लेकर कितना ज्यादा आक्रामक है, ये तो आप सभी जानते ही हैं। आए दिन Dhirendra Shastri हिंदू धर्म को लेकर जिस तरीके की बयानबाजी करता रहता है, वो अपने आप में एक अलग विवाद हर दिन खड़ा कर देती है और यही वजह है कि Dhirendra Shastri को आए दिन धमकियां भी मिलती रहती है। दोस्तों, अपने आप को हिंदू और सनातनी कहने वाला Dhirendra Shastri कई बार मुस्लिमों को लेकर भी बेतुकी बयानबाजी कर चुका है। तो अब खबर सामने आ रही है कि हिंदू राष्ट्र की हुंकार भरने वाला Dhirendra Shastri जो है उसको जान से मारने की धमकी मिली है। जी हां दोस्तों, पंडित Dhirendra Shastri को ये धमकी SOCIAL MEDIA के जरिए दी गई है। इस घटना से पुलिस महकमे में हड़कंप मच गया और हर कोई बस ये पता करने की कोशिश में जुट गया है कि आखिरकार Dhirendra Shastri को धमकी किसने दी है। हालांकि Dhirendra Shastri ने धमकी के बाद एक वीडियो शेयर करके धमकी देने वाले युवक को जवाब भी दिया है। तो क्या कुछ कहा है आपको दिखाएंगे और बताएंगे भी, लेकिन उससे पहले पूरा मामला क्या है आपको बताते हैं। आज तक ने खबर लिखी है, बरेली में तुम्हारी ठटरी बांधेंगे, जान से मारने की धमकी देने वाले को bageshwar dham Dhirendra Shastri का जवाब। दरअसल उत्तर प्रदेश के बरेली में अनस अंसारी नाम के एक युवक ने SOCIAL MEDIA पर bageshwar dham के बाबा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री को जान से मारने की धमकी दी थी। इस धमकी के बाद हिंदुत्ववादी संगठनों के नेताओं ने पुलिस में इसकी शिकायत भी दर्ज करवाई, जिसके बाद पुलिस हरकत में आई और आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। अब Dhirendra Shastri ने एक कार्यक्रम के दौरान धमकी देने वाले को अपने ही एक अलग अंदाज में जवाब भी दिया है और एक वीडियो के जरिए से जवाब दिया गया है। उन्होंने कहा, ठट्री के बारे में हम बरेली आएंगे और तुम्हारी ठट्री बांधेंगे वहीं से। दरअसल आरोपी अनस अंसारी हाफिजगंज थाना क्षेत्र का रहने वाला है। उसने बीते रविवार को इंस्टाग्राम पर Dhirendra Shastri को जान से मारने की धमकी दी थी। अनस ने अपने धमकी भरे पोस्ट में एक जगह लिखा था, बाबा की मौत मंडरा रही है, जिस पर हिंदू जागरण मंच के कार्यकर्ताओं ने कड़ा ऐतराज जताया और उसकी पोस्ट का स्क्रीनशॉट लेकर बरेली पुलिस, आईजी, एडीजी और डीजीपी को टैग करते हुए कार्रवाई करने की मांग भी की थी। लेकिन इससे पहले कि मामला और आगे बढ़ता, पुलिस फौरन एक्टिव हो गई और एक्टिव होकर पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। उसके विरुद्ध धार्मिक भावनाओं को आहत करने और IT act की धारा में केस दर्ज कर लिया। वहीं इस घटना को लेकर अब Dhirendra Shastri का बयान भी सामने आया, जहां पर Dhirendra Shastri ने वीडियो के माध्यम से इस पूरी धमकी पर युवक को खुली धमकी दे डाली है और तमाम तरह की बातें कही। वहीं इस खबर के बाद Dhirendra Shastri के भक्तों की प्रतिक्रियाएं भी सामने आ रही हैं। विनीत पैंगनी लिखते हैं, मरते मर जाएंगे लेकिन हिंदू राष्ट्र और सनातन की बात नहीं छोड़ेंगे। जब मरेंगे तब तक घर घर धीरेन्द्र कृष्ण क्रांति लेकर निकल पड़ेगा। हम देखते हैं कि तुम कितने धीरेन्द्र को मिटाओगे। सनातनी हिंदुओं, हम अपने लिए प्राण की बाजी नहीं लगाए। हम चाहते हैं कि तुम्हारी बहन बेटी पर कोई उंगली ना उठा पाए।
तुम्हारी राम की यात्रा पर कोई पत्थर ना फेंके और तुम्हारे राम के मंदिर पर कोई रोक ना लगाए। हम सिर्फ इसलिए ललकारते हैं धर्म विरोधियों को। हमारी प्रार्थना है सभी सनातनियों से कि अब जागे bageshwar dham सरकार। इसी के साथ विनीत करण नामक एक्स यूजर ने लिखा, बस आप आग लगाओ, नफरत बढ़ाओ, पाखंडी धीरेन्द्र। मनोज कुमार ने लिखा, गुरुजी मैं बरेली से हूँ, यहाँ एक झुल्लू की ठुटरी पहले से ही बंधी हुई है, आप डिटेल सार्वजनिक बताइए और फिर देखना कि हम उस व्यक्ति के साथ में क्या करते हैं, इनसे नागी डांस करवाते हैं। इस तरह का कमेंट भी किया गया। इसके अलावा सुनील शर्मा ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का नाम का सहारा लेते हुए कहा कि यूपी में भी एक बुलडोजर बाबा है, अंसारी की ठट्टी वो अच्छे से बांधेंगे। हिंदू जय सिंह क्षत्रिय ने लिखा, गीदड़ों की भीतर भपकी से शेर अपना रास्ता नहीं बदलते, जय हो bageshwar dham की। दोस्तों, इस तरीके से पाखंड की आड़ में बाबा बागेश्वर Dhirendra Shastri लोगों की आड़ में सनातनी धर्म का पैगाम सरेआम कर रहा है और तरह तरह की बयानबाजी जो सामने निकल कर आ रही है, कहीं ना कहीं ये भी उसी का एक परिणाम है, जिसको लेकर एक माहौल देखने को मिल रहा है जो बताता है कि धर्म के नाम पर, धर्म की आड़ में किस तरीके से इन्हीं बाबाओं की वजह से समाज में नफरत, दंगे फसाद चरम पर पहुंच चुके हैं। तमाम तरह की घटनाएं सामने आती है, देखने को मिलती है, लेकिन जिस तरीके से SOCIAL MEDIA पर एक वॉर कहीं ना कहीं देखने को मिल रहा है बाबा बागेश्वर Dhirendra Shastri को धमकी देने के बाद, तो वो अपने आप में कई सारे सवाल भी खड़ा करता है। कमेंट सेक्शन में तमाम बातें सामने निकल कर आती है जो बताती है कि समाज का माहौल सौहार्द बिगाड़ने की कोशिश किस तरह से की जाती है। इस खबर पर इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहिए मेरे साथ The Kantap पर।